नमस्ते दोस्तों, एकने की समस्या छीन सकती है आपके चहरे का निखार, इन तरीकों से कर सकते हैं इसका इलाज, हमारी तवचा प्रदूशन, धूल, मिट्टी और नजाने कितनी ही चीजों का सामना रोज करती है, इसके अलावा, स्ट्रेस, हार्मोन्स, जंक फूट आदी भ जहों से, एकने होने की समस्या का खत्रा काफी बढ़ जाता है, एकने एक ऐसी समस्या है, जिसमें तवचा में मौजूद पोस्ट लॉग हो जाते हैं, इन क्लॉग पोस में बैक्टरिया इकर्थे हो जाते हैं और उस जगह पर इन्फलेमेशन हो जाता है, कई एकने आपके चहरे पर दाग भी छोड़ सकते हैं, जो आपके सेल्फ कॉन्फिदेंस को कमजोर बना सकते हैं, इसलिए एकने का इलाज करना बहुत जरूरी है, एकने का इलाज करने के लिए जरूरी नहीं है कि आपको कोई दवाई खानी होगी, आप अपने घर में मौजूद कुछ एकने का इलाज किया जा सकता है, एलोवेरा, एलोवेरा अपने कालमिंग और सूधिंग गुनों के लिए जाना जाता है, इसका इस्तिमाल एकने पर करने से रिडमेस और इंफ्लीमेशन दोनों को ही कम किया जा सकता है, एलोवेरा आप अपने घर पर भी आसानी से उगा सकत जो एकन से राहत दिलाने के साथ साथ स्किम को मौिस्चराइच करने में भी मदद कर सकता है। एलोवेरा के पत्ते को काट कर उसका जेल निकाल लें और अपने चेहरे पर 10-15 मिनट तक लगा कर छोड़ दें। इसके बाद चेहरे को साफ और ठंडे, पानी से धोलें, एकने कम करने में ये काफी मददगार साबित हो सकता है। तीट्री ओल, तीट्री ओल में एंटी बेक्टिरियल गुन पाए जाते हैं, जो एकने की समस्या को कम करने में काफी लाबदायक होते हैं। बादार में मिलने वाली एकने ट्रीट्मेंट की, क्रीम्स की तरह, यह आफ की तवचा को ड्राइ नहीं बनाती और एकने से छुटकुरा दिलाने में भी मदद करती है। इसका इस्तेमाल आप सीधा एकने पर कर सकते हैं और रात भर छोड़ भी सकते हैं। हाला की, लगाने से पहले इसे डाई यूट करना न भूले। ग्रीम्टी, ग्रीम्टी का इस्तेमाल हम वजन कम करने के लिए करते हैं। लेकिन इसका इस्तेमाल एकने की समस्या को दूर करने के लिए भी किया जा सकता है। ग्रीन ती में polyphenols पाए जाते हैं, जो anti-bacterial और anti-inflammatory होते हैं, इस कारण से यह एकने की परेशानी को जड़ से खत्म करने में मदद कर सकता है, ग्रीन ती के बैग को हलका गीला करके आप उसे अपने एकने पर लगा सकते हैं या फिर ग्रीन ती बना कर उसे थंडा करें और फ apple cider vinegar, apple cider vinegar bacteria और fungus के infection से बचाने में मदद कर सकते हैं, इसके इस्तेमाल से एकने को कम किया जा सकता है, लेकिन इस बात का ख्याल रखें कि यह आपकी skin को irritate कर सकती है, इसलिए इसकी मात्रा से 3 गुना, अधिक पानी का इस्तेमाल करें और इसे ज्यादा से ज्यादा 30 सेकंट के लिए एकने पर लगाएं और फिर धोलें, शेहद, शेहद में antibacterial गुन पाए जाते हैं, जो एकने से लड़ने में आपकी मदद कर सकते हैं, यह एकने की वजह से हुई सूजन को कम करने में भी मददगार, साबित हो सकता है, इसका इस्तेमाल आप face mask की तरह भी कर सकते हैं, और इसे सीधा एकने पर लगा सकते हैं, लगाने के 10 मिनट बाद पानी से इसे धोलें,